नमस्कार। राजकीय महाविद्यालय कुशलगढ़ बांसवाड़ा के इस शैक्षणिक यूट्यूब चैनल पर मैं ज्योति, सहायक आचार्य हिंदी विभागाध्यक्ष, स्नातक द्वितीय वर्ष हिंदी साहित्य के अंतर्गत आज के इस वीडियो में हम हिंदी गद्य की विविध विधाओं का अध्ययन करेंगे। हिंदी गद्य की विविध विधाएँ विधाएँ के अध्ययन के साथ साथ हम इनकी विकास यात्रा का अध्ययन भी इस वीडियो में करेंगे। हिंदी साहित्य का संसार जितना विपुल है, उसी अनुपात में साहित्य की विधाओं का भी विस्तार हुआ है। साहित्य की विकास यात्रा में भले ही एक विधा का प्रवेश दूसरी विधा में हो रहा है, फिर भी प्रत्येक विधा के कुछ ऐसे लक्षण हैं जिनसे हम उस विधा की पहचान करते हैं। मसलन नाटक और उपन्यास या फिर कहानी और डायरी आदि सभी विधाएँ विधाओं के कुछ ऐसे बुनियादी तत्व हैं जो साहित्य की एक विधा से दूसरी विधा को अलग पहचान देते हैं। हिंदी गद्य की विविध विधाओं और उनकी विकास यात्रा का अध्ययन करने से पूर्व सर्वप्रथम हमें विधा का साधारण अर्थ, प्रकार कह सकते हैं कि इसका अर्थ ज्ञात होना चाहिए। विधा का साधारण अर्थ है प्रकार, किस्म, वर्ग या श्रेणी। यह शब्द विविध प्रकार की रचनाओं को वर्ग या श्रेणी में बांटने से उस विधा के गुण धर्मों को समझने में सुविधा होती है। यह हम कह सकते हैं कि साहित्य के क्षेत्र में विधा का शब्द का प्रयोग एक वर्ग कारक के रूप में किया जाता है, जिससे हम किन्हीं भी अलग अलग विधाओं के मध्य में अंतर समझ सकते हैं कि इनमें क्या अंतर है। हमारे अध्ययन का बिंदु है, जैसा कि मैं पूर्व में बता चुकी हूँ, हिंदी गद्य की विविध विधाएँ। तो हम यहाँ पर हिंदी साहित्य के अंतर्गत जो हिंदी साहित्य के दो भाग किए गए हैं, गद्य और पद्य, तो हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ गद्य भाग की जो विधाएँ हैं उनका अध्ययन करेंगे। तो हमें यह ज्ञात होना चाहिए कि गद्य की जो विधाएँ हैं, अध्ययन की दृष्टि से कह सकते हैं हम उसको दो भागों में बांट सकते हैं, प्रमुख विधाएँ और गौण विधाएँ। हिंदी साहित्य की गद्य की वैसे तो सभी विधाएँ महत्वपूर्ण हैं, परंतु हमने सुविधा की दृष्टि से इनको दो भागों में विभक्त किया था। तो उसी श्रृंखला में इसमें से पहला वर्ग प्रमुख विधाओं का है, जिसमें नाटक, एकांकी, उपन्यास, कहानी, निबंध और आलोचना को रखा जा सकता है। दूसरा वर्ग गौण या प्रकीर्ण गद्य विधाओं का है। इसके अंतर्गत जीवनी, आत्मकथा, यात्रावृत्त, गद्य काव्य, संस्मरण, रेखाचित्र, रिपोर्ताज, डायरी, भेंट वार्ता, पत्र साहित्य आदि का उल्लेख किया जा सकता है।
अब हम बात करते हैं हिंदी गद्य की विविध विधाओं और इनका विकास। जैसा कि हमने प्रमुख विधाएँ और गौण विधाएँ की हैं तो प्रमुख विधाओं के अंतर्गत जैसे कि नाट्य विधा, जिसको हम नाटक विधा या नाटक साहित्य भी कह सकते हैं। नाट्य एक दृश्य विधा है हिंदी गद्य की। जैसा कि संस्कृत में नाटकों की समृद्धशाली परंपरा रही है, जिसमें महाकवि कालिदास, भवभूति उल्लेखनीय है। इसी प्रकार से हिंदी नाटकों की परंपरा भारतेंदु युग से मानी जाती है। भारतेंदु की अंधेर नगरी, नील देवी, भारत, दुर्दशा, प्रेम योगिनी, बालकृष्ण भट्ट का वेणी संहार इस युग के प्रमुख नाटक हैं। नाटकों में रूपक, प्रहसन, व्यायोग, नाटिका, बहान, सट्टक जैसे नाट्य रूपों को भी अपनाया गया है। साथ ही पारसी थिएटर सक्रिय था। जय भारतेंदु के पश्चात जयशंकर प्रसाद का नाम नाट्य क्षेत्र में अग्रणी है। उनके ध्रुव स्वामिनी, करुणालय, अज्ञात शत्रु, स्कंदगुप्त आदि नाटक ऐतिहासिक परिवेश पर आधारित थे। प्रसाद के अतिरिक्त उपेंद्र नाथ अश्क, सेठ गोविंद दास, हरिकृष्ण प्रेमी, मोहन राकेश, लक्ष्मी नारायण लाल, भुवनेश्वर, राजकुमार वर्मा, जगदीश चंद्र माथुर, धर्मवीर भारती का नाम उल्लेखनीय है। उपन्यास विधा, यह भी हिंदी गद्य की प्रमुख विधा है। उपन्यास शब्द का शाब्दिक अर्थ है समीप रखना। उपन्यास में प्रसादन अर्थात आनंद का भाव निहित रहता है। हिंदी उपन्यास लेखन विधा का प्रारंभ भारतेंदु युग से माना जाता है। जैसा कि मैंने पूर्व में भी कहा था कि हिंदी गद्य की अधिकतर विधाओं का प्रारंभ भारतेंदु युग से हुआ है और जबकि एकमात्र विधा ये कह सकते हैं आधुनिक द्विवेदी युग में जिसका प्रारंभ हुआ है वह है कहानी। हिंदी उपन्यास ले, हिंदी उपन्यास लेखन विधा के अंतर्गत लाला श्रीनिवास दास का परीक्षा गुरु हिंदी का पहला मौलिक उपन्यास माना जाता है, जो कि अठारह सौ बयासी ईस्वी में रचित माना गया है या प्रकाशित माना गया है। भारतेंदु युग में अनुदित उपन्यासों के साथ सामाजिक, ऐतिहासिक, तिलिस्मी, अय्यारी, जासूसी उपन्यास भी लिखे गए हैं। देवकी नंदन खत्री के उपन्यास चंद्रकांता संतति, चंद्रकांता बहुत अधिक प्रसिद्ध रहे हैं। उपन्यास के क्षेत्र में द्विवेदी युग के लेखक प्रेमचंद का नाम उल्लेखनीय है। मुंशी प्रेमचंद को उपन्यास सम्राट, कथा सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने गोदान, रंगभूमि, कर्मभूमि, गबन, निर्मला जैसे प्रसिद्ध उपन्यासों में मध्य वर्ग एवं निम्न वर्ग की आर्थिक सामाजिक स्थिति को आधार बनाकर प्रेमचंद ने बिना किसी वर्ग भेद के मनुष्यता को सर्वोपरि मानकर अपना कथा साहित्य लिखा।
उनके उपन्यास एवं कहानियों में सामान्य व्यक्ति के सामान्य सरल भाषा में अभिव्यक्ति मिली। उनकी भाषा में सहजता है। वे उर्दू में प्रारंभ में लिखा करते थे, अतः हिंदी उर्दू का प्रभाव उनकी भाषा में मौजूद है। प्रेमचंद के अतिरिक्त यशपाल का झूठा सच, जयशंकर प्रसाद का कंकाल, जय जैनेन्द्र कृत त्याग पत्र, अज्ञेय कृत शेखर एक जीवनी, अमृतलाल नागर कृत मानस का हंस, भीष्म साहनी, निर्मल वर्मा कृत लालटेन की छत उल्लेखनीय। ये जो उल्लेखनीय उपन्यासकार हैं और इनके ये महत्वपूर्ण या प्रसिद्ध उपन्यास हैं। कहानी। कथा सुनने की सामान्य प्रवृत्ति ने ही कहानी को जन्म दिया। जैसा कि हम हमारे बचपन में भी दादी नानियों से कहानी सुना करते थे और कह सकते हैं कि प्राचीन काल से ही कहानियों की एक वृहद परंपरा रही है। उपनिषद, पुराण, रामायण, महाभारत, पंचतंत्र की कहानियों के रूप में कहानी का आरंभिक विकास देखा जा सकता है। मूलतः कहानी वह गद्य रचना है जो कहानीकार की कल्पना, अनुभव के माध्यम से पात्रों में जीवन की किसी एक घटना या चरित्र का सृजन करती है। कहानी में कथा वस्तु, पात्र या चरित्र चित्रण, संवाद, वातावरण या देश काल, भाषा शैली व उद्देश्य प्रमुख तत्व के रूप में होते हैं। शैली की दृष्टि से ऐतिहासिक, आत्मकथात्मक, पत्रात्मक एवं डायरी शैली में भी कहानियाँ लिखी गई हैं। हिंदी के आरंभिक काल में मनोरंजन को ध्यान में रखकर कहानियाँ लिखी गई। इनमें लल्लू लाल का प्रेम सागर, सदल मिश्र का नाचिकेतोपाख्यान, ईशा अल्लाह खां की रानी केतकी की कहानी मौलिक आख्यान है। सन 1990 में सरस्वती पत्रिका में श्री किशोरीलाल गोस्वामी की इंदुमती दुलाई वाली की बंग महिला ग्यारह वर्ष का समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल कृत और माधवराव सप्रे कृत टोकरी भर मिट्टी कहानियाँ आईं। इनमें से किसी एक को हिंदी की प्रथम मौलिक कहानी सिद्ध करने का प्रयास हुआ। इसके बाद चंद्रधर शर्मा गुलेरी की उसने कहा था 1915 ईस्वी में प्रकाशित हुई संवेदना और शिल्प की दृष्टि से यह कहानी बेजोड़ थी। 1916 में प्रेमचंद की कहानी पंच परमेश्वर प्रकाशित हुई। प्रेमचंद की कहानियों में सामाजिक चेतना और सामान्य व्यक्ति की मानसिक स्थिति का बहुत सुंदर व यथार्थ रूप में चित्रण किया गया है। उनकी प्रसिद्ध कहानियों में बूढ़ी काकी, ईदगाह, रामलीला, दो बैलों की कथा, पूस की रात और कफन प्रसिद्ध है। प्रेमचंद जी के साथ ही जयशंकर प्रसाद ने भी वर्तमान के समाधान अतीत में खोजने के प्रयास में श्रेष्ठतम कहानियाँ लिखी। उनकी कहानियों में मार्मिक संवेदना, सामाजिकता की प्रधानता थी। उनकी प्रमुख कहानियाँ हैं पुरस्कार, आकाशदीप, मधुआ, गुंडा, प्रतिध्वनि, नीरा, ममता आदि।
इसके अतिरिक्त सुदर्शन की हार की जीत, विशंबर विशंबरनाथ शर्मा कौशिक की ताई, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, सुभद्रा कुमारी चौहान, भगवती चरण वर्मा, जैनेन्द्र जसपाल, यशपाल जैसे कहानीकार भी अलग अलग भाव संवेदना व विचार शैली की कहानियाँ लिख रहे थे। हिंदी कहानी का नवीन विकास भी दिखाई पड़ता है। इसमें मोहन राकेश, भीष्म साहनी, अमरकांत, ज्ञान प्रकाश, निर्मल वर्मा, ज्ञान रंजन, फणीश्वर नाथ रेणु, हरिशंकर परसाई का नाम उल्लेखनीय है। स्वतंत्रोत्तर युग में कहानी के क्षेत्र में नई कहानी, अकहानी, सचेतन कहानी, समानांतर कहानी नामक विभिन्न आंदोलन हुए। इस प्रकार हिंदी कहानी पर्याप्त समृद्ध और ऊर्जावान होकर निरंतर विकासशील रही है। निबंध। निबंध का शाब्दिक अर्थ है सुगठित अथवा कसा हुआ या बंद, अच्छे तरीके से गूंथा हुआ। इस प्रकार निबंध में आकार की लघुता तथा विचारों की कसावट होती है। दूसरे शब्दों में निबंध वह गद्य रचना है जिसमें सीमित आकार में किसी विषय का प्रतिपादन एक विशेष निजीपन, संगति व संबद्धता के साथ किया जाता है। निबंध के तीन भेद भी किए गए हैं, वर्णात्मक, विचारमूलक, भावात्मक, ललित निबंध। ये कह सकते हैं कि मुख्य रूप से तीन भेद किए गए हैं। इसके अलावा कुछ आलोचनात्मक निबंध भी कह देते हैं या विवेचनात्मक निबंध भी कह सकते हैं, तो वो अलग अलग होते हैं, लेकिन हम प्रमुख रूप से तीन भेद कर रहे हैं यहाँ पर। हिंदी में निबंध विधा का प्रारंभ भी भारतेंदु युगीन पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से ही माना जाता है। विविध विषयों पर लिखित भारतेंदु युग के निबंधों में गंभीर तथा व्यंग्य विनोद से पूर्ण भाषा, क्षेत्रीय मुहावरे, लोकोक्तियों, शब्दों का प्रयोग भारतेंदु के अतिरिक्त बालकृष्ण भट्ट, प्रताप नारायण मिश्र, बाल मुकुंद गुप्त सर्वश्रेष्ठ निबंधकार थे। शिव शंभू का चिट्ठा, यमलोक की यात्रा, बात आदि उल्लेखनीय निबंध है। द्वितीय काल हिंद द्वितीय काल निबंधों की दृष्टि से यह महत्वपूर्ण काल रहा। इस काल में विचारात्मक ललित निबंधों का बाहुल्य है। अंग्रेजी के निबंधों के अनुवाद भी इस काल में आए। इस काल के प्रमुख निबंधकार थे महावीर प्रसाद द्विवेदी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, अध्यापक पूर्ण सिंह, बाबू श्याम सुंदर दास, गुलाब राय, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी, पदम सिंह शर्मा। तो हम कह सकते हैं कि ये द्वितीय काल निबंधों का था, द्विवेदी युग का काल। इन निबंधकारों ने साहित्य की महत्ता, नाटक, उपन्यास, समाज और साहित्य कला का विवेचन, कर्तव्य पालन, फिर निराश क्यों, आदि जैसे प्रेरणात्मक और विचारात्मक निबंध लिखे। अध्यापक पूर्ण सिंह ने जो इनके निबंध हैं बड़े महत्वपूर्ण माने जाते हैं। आचरण की सभ्यता, मजदूरी और प्रेम, जो कि इस काल में लिखे गए थे। इस काल के निबंधों की भाषा में विचार, अभिव्यक्ति के लक्षण, अभिव्यक्ति के लिए लक्षणा, व्यंजना शक्ति को महत्व मिला। निबंध प्रभावा, व्यंजक शैली और गुण से पूर्ण है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी निबंध क्षेत्र के सर्वाधिक महत्वपूर्ण लेखक हैं। विचार वीथी और चिंतामणि में संग्रहित शुक्ल जी के निबंध न केवल विचार चिंतन से पूर्ण थे, वरन मनोवैज्ञानिक धरातल पर भी खरे थे। सरसता और गांधीर्य की विशेषता लिए शुक्ल जी वैज्ञानिक की तरह विषय का विश्लेषण करते हैं। भाव मनोविकार पर लिखे उनके निबंध व्यय, क्रोध, ईर्ष्या, उत्साह, श्रद्धा, भक्ति, लोभ और प्रीति 1912 से 1919 ईस्वी में नागरी प्रचारणी पत्रिका में प्रकाशित हुए थे, जो बाद में चिंतामणि भाग एक से संग्रहित हुए। इन निबंधों में शुक्ल जी मनोवैज्ञानिक की तरह भावों की व्याख्या कर उन्हें परिभाषित करते हैं। शुक्ल जी के अतिरिक्त जयशंकर प्रसाद विचारपरक व गंभीर निबंधकार हैं। उनके निबंध काव्य कला तथा अन्य निबंध नामक ग्रंथ में संग्रहित हैं। प्रसाद के अतिरिक्त महादेवी वर्मा ने भी साहित्यिक विषय व नारी समस्याओं पर गहराई से विश्लेषण कर निबंध लिखे, जो श्रृंखला की कड़ियों में संग्रहित हैं। इसके अतिरिक्त पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी पंचमात्र में संग्रहित निबंध, शांति प्रिय द्विवेदी का कवि और काव्य, शिव शिव पूजन सहायिका, कुछ निबंध संग्रह, रघुवीर सिंह का ताज महत्वपूर्ण है। भावात्मक शैली के निबंधकारों में राय कृष्ण दास, माखनलाल चतुर्वेदी, भदंत आनंद कौशल्यायन, रामधारी सिंह दिनकर प्रमुख हैं। ललित निबंधों की दृष्टि से आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध नाखून क्यों बढ़ते हैं, हिया, शिरीष के फूल, आंख फिर बुरागे, ठाकुर जी का बटोर, कुटज निबंध सांस्कृतिक चेतना का निर्माण करते हैं। इन निबंधों में मनुष्य की महत्ता पर जोर दिया गया है। 1940 के बाद प्रयोगवाद के प्रवर्तक अज्ञेय के निबंध आत्मनेपद और भवंती में मिलते हैं। व्यंग्य निबंधकारों में हरिशंकर परसाई, शरद जोशी, ज्ञान चतुर्वेदी, रविंद्रनाथ त्यागी आदि का नाम बताए जा सकते हैं। ये सभी साहित्य के श्रेष्ठ व्यंग्य निबंध लेखक हैं। हिंदी निबंध के क्षेत्र में ललित निबंध महत्वपूर्ण विधा है। आचार्य हजार प्रसाद प्रसाद हजारी प्रसाद द्विवेदी इस निबंध विधा के पुरोधा पुरुष हैं। डॉक्टर विद्या निवास मिश्र, कुबेर नाथ राय, श्याम सुंदर दुबे, रमेश चंद्र शाह, अमृत राय, निर्मल वर्मा, श्री राम परिहार आदि निबंधकारों ने हिंदी ललित निबंध को समृद्ध किया है।
हिंदी गद्य की शेष विधाओं का अध्ययन हम अगली वीडियो में करेंगे। इस प्रकार से आज की इस वीडियो में हमने हिंदी गद्य की विविध विधाओं के अंतर्गत नाटक, उपन्यास, निबंध, कहानी आदि का अध्ययन और निबंध का अध्ययन किया है। और विधा से क्या तात्पर्य है इसका अध्ययन भी हमने आज की इस वीडियो में किया है। आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। धन्यवाद।